हेलो नमस्कार प्रिय साथियों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं prshnavali 13.3। इसका हम पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 1। निम्नलिखित बारंबारता बंटन किसी मोहल्ले के 68 उपभोक्ताओं की बिजली की मासिक खपत दर्शाता है। इन आंकड़ों के माध्यक, माध्य और बहुलक ज्ञात कीजिए, इनकी तुलना कीजिए। इस प्रश्न में हमें माध्यक भी ज्ञात करना है और माध्य भी ज्ञात करना है और साथ में बहुलक भी ज्ञात करना है। इस क्वेश्चन में दे रखी है मासिक खपत इकाइयों में, जैसे 65 से 85, आगे 85 से 105, 105 से 125, 125 से 145, 145 से 165, 165 से 185, 185 से 205। और इधर दे रखी है उपभोक्ताओं की संख्या, जैसे 4, 5, 13, 20, 14, 8 और 4। इस प्रश्न में हमें माध्यक, माध्य और बहुलक ज्ञात करना है। इस प्रश्न को सोल्व करेंगे। इसमें हम पहले ज्ञात करेंगे माध्य। इसके लिए हम 4 खंड बनाएंगे। इसके पहले वाले खंड में लिखेंगे मासिक खपत जो क्वेश्चन में दे रखी है, मैंने यहाँ पर उतार रखी है। और दूसरे वाले खंड में लिखेंगे उपभोक्ताओं की संख्या, यानी एफ का मान जो क्वेश्चन में दे रखा था मैंने यहाँ पर उतार लिया, ठीक है। और यहाँ पर लिख देंगे योग, इसमें लिखेंगे सिग्मा एफ। इन सबको जोड़ेंगे तब हमें सिग्मा एफ का मान प्राप्त हो जाएगा। इनको हम जोड़ते हैं, जैसे इसमें 4 5 9, 9 और 3 12, 12 और 4 16 होते हैं, 16 और 8 24, 24 और 4 कितने होते हैं 28, 28 का आ गया 8, हासिल किए 2, 2 और 1 3, 3 और 2 5, 5 और 1 6, यानी सिग्मा एफ का मान हमें प्राप्त हो गया 68। इसके बाद में ज्ञात करेंगे अक्ष का मान, यानी मध्य मान ज्ञात करेंगे। और आपको पता है अक्ष का मान हम कैसे निकालते हैं, इन दोनों को जोड़ते हैं और 2 का भाग देते हैं। इसमें पहले वाली संख्या 65 है, हम यहाँ पर लिखते हैं 65 और दूसरी संख्या है 85। इन दोनों को ऐड करके 2 का भाग देंगे, जैसे 5 5 10, हासिल का 1, 1 और 6 7, 7 और 8 15, यानी 150 आ गया। 150 में हम 2 का भाग देते हैं तब हमें प्राप्त होते हैं 75, यानी अक्ष का मान हमें प्राप्त हो गया 75। इसके बाद में फिर जोड़ेंगे 85 और 105 को, यानी 85 और 105 को ऐड करते हैं तब हमें प्राप्त होंगे 5 5 10, हासिल 1, 8 1 9, 1, 190 प्राप्त हो गए। 190 में 2 का भाग देंगे, 190 में 2 का भाग देंगे तब हमें प्राप्त होंगे 95, ठीक है। हम यहाँ उतार देते हैं 95। अब आप एक काम करो, इनमें अंतर देख लो, जैसे इसमें 65 से 85 के बीच में कितने का अंतर है, इसमें अंतर आ रहा है 20 का, ठीक है। फिर 85 से लेकर 105 में कितना अंतर है, इसमें भी अंतर 20 का है। 105 से लेकर 125 में अंतर 20 का है। तो आपने पाया इन सभी में अंतर 20-20 का आ रहा है और अंतर समान है। तो आप एक काम कर सकते हो, जो आप अक्ष का मान निकाल रहे हो इनमें जो अंतर है उसको ऐड करते जाओ, हमें x का मान प्राप्त हो जाएगा। जैसे इस 75 में 20 जोड़ा आपने तो हमें प्राप्त हो गए 95। अब 95 में 20 जोड़ेंगे तब हमें प्राप्त हो जाएंगे 115। तो मैं यहाँ उतार रहा हूँ 115। फिर 115 में 20 जोड़ेंगे तब हमें प्राप्त हो जाएंगे 135। 135 में फिर 20 जोड़ेंगे हमें प्राप्त हो जाएगा 155। 155 में फिर 20 जोड़ेंगे हमें प्राप्त होगा 175। 175 में फिर 20 जोड़ेंगे, इस प्रकार हमें प्राप्त हो गया 195। आपको लास्ट में चेक भी कर लेना दोनों को जोड़कर और 2 का भाग देकर। इसमें दोनों संख्याएं कौन कौन सी है, 185 और 205। इन दोनों को ऐड करते हैं, 185 और 205 को ऐड करेंगे, 5 और 5 10, हासिल का 1, 1 और 8 9, 1 और 2 3, यानी 390 आ गया। 390 में 2 का भाग दे लेना, जैसे 2 एकम 2, 3 में 2 गया तो 1, 9 उतारेंगे, 2 का भाग 19 में देंगे, 2 9 18, 1 बचेगा, 0 उतारेंगे, 2 5 10। इस प्रकार हमें 195 प्राप्त हो गया और हमारे पास पहले से 195, इसका मतलब हमने x का मान करेक्ट निकाला। अब ज्ञात करेंगे fx का मान। आपको पता है fx का मान कैसे ज्ञात करते हैं, जो f की संख्या होगी और जो x की संख्या है उन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे और हमें fx का मान प्राप्त हो जाएगा। अब करते हैं 4 इंटू 75, यानी 75 को 4 से मल्टीप्लाई करना है। इस 4 को 5 से गुणा किया तो 20 आएगा, फिर 4 को 7 से गुणा किया 28 और 2 कितने हो गए 30। इस प्रकार इसका मान आ गया गुणा करने पर 300। अब करते हैं 95 इंटू 5, 95 इंटू 5 करेंगे, 5 को 5 से गुणा किया तो 25 आता है, हासिल के 2, 5 को 9 से गुणा किया 45 और 2 कितने होते हैं 47। इसका मान आ गया अपने पास में 475। फिर करेंगे 115 इंटू 13, इस 3 को 5 से गुणा किया 15, फिर 3 को 1 से गुणा किया 3 एकम 3, 3 और 1 4, आगे 3 को 1 से गुणा करेंगे 3 ही आएगा, ठीक है। 1 को 115 से गुणा करते हैं तो वही संख्या हमें प्राप्त हो जाएगी, जैसे 5 है, 4 5 9, 3 और 1 4 1। इस प्रकार हमें प्राप्त हो गया 1495। मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ 1495। इसके बाद में करेंगे 135 इंटू 20, 135 इंटू 20 करते हैं। इस 0 को इससे गुणा करेंगे 0, इसको इससे गुणा किया तो भी 0 आएगा। फिर आगे करते हैं 2 को 5 से गुणा, 2 5 10, 2 3 6 1 7, 2 1 2, उतारेंगे 0, यहाँ भी 0, 7 2। इस प्रकार इसका मान प्राप्त हो गया 2700। मैं यहाँ पर उतार रहा हूँ 2700, ठीक है। अब करते हैं 155 इंटू 14। अब 4 को 5 से गुणा करेंगे 20 आएगा, फिर 4 को 5 से गुणा किया 20 और 2 22, हासिल के 2, फिर 4 एकम 4, 4 2 6, एक को 155 से गुणा करेंगे तो वही संख्या प्राप्त हो जाएगी। जैसे 0 2 और 5 7, 4 5 11, हासिल का 1, 1 1 2, यानी 2170। मैं यहाँ पर उतार रहा हूँ 2170। ठीक है, अब करते हैं 175 इंटू 8। 175 को 8 से मल्टीप्लाई करना है। 8 पंजो 40, हासिल के 4, 8 को 7 से गुणा किया तो 56 आता है, 56 और 4 60 होता है। फिर 8 को 1 से गुणा किया 8, 8 और 6 हो गए 14। इस प्रकार हमें प्राप्त हो गया 1400। मैं यहाँ पर उतार देता हूँ 1400। अब करेंगे 195 को 4 से गुणा। 195 को 4 से मल्टीप्लाई करना है। 4 पंजो 20, हासिल के 2, फिर 4 को 9 से गुणा किया 36, 2 38 होते हैं, 8 आ गया, हासिल के 3, फिर 4 को 1 से गुणा किया 4 एकम 4, 4 3 7। इसका मान हमें प्राप्त हो गया 780। हम यहाँ लिख देते हैं 780। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक अवश्य कर दे और चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इन सब का जोड़ करेंगे तब हमें प्राप्त होगा सिग्मा एफ एक्स का मान। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ सिग्मा एफ एक्स। इनका जोड़ करेंगे, जैसे 5 और 5 10 होता है, 10 का आ गया 0, हासिल का 1, 1 और 7 8, 8 और 9 17, 7 24, 24 और 8 32 होते हैं, 32 का 2, हासिल के 3, फिर 3 और 3 6, 6 और 4 10, 4 14, 7 21, 21 और 1 22, 22 और 4 26, 26 और 7 33, 33 का 3 आ गया, हासिल के 3, 3 और 1 4, 4 2 6, 4 2 8, 8 और 1 9। इस प्रकार हमें प्राप्त हो गया सिग्मा एफ एक्स का मान 9320। हमें ज्ञात करना है माध्य, और माध्य ज्ञात करने का सूत्र सभी को पता है, याद कर लेना, सिग्मा एफ एक्स बटा सिग्मा एफ होता है। ठीक है, आगे करेंगे, हम रखेंगे सिग्मा एफ एक्स का मान, यानी सिग्मा एफ एक्स का मान हमें कितना प्राप्त हुआ 9320। ठीक है, इसमें किसका भाग देंगे 68 का, यानी 68 का भाग देंगे 9320 में, तब हमें प्राप्त होगा 137.05। इस प्रकार इस प्रश्न का माध्य निकल जाएगा। अब इस प्रश्न का बहुलक ज्ञात करेंगे, और बहुलक ज्ञात करने का सूत्र है L plus F1 minus F0 इसके बटे में 2F1 minus F0 minus F2 into H। ये बहुलक ज्ञात करने का सूत्र है, इसको याद भी कर लेना। इसके लिए आपको चाहिए L का मान, F1 का मान, F0 का मान, F2 का मान और H का मान आपको निकालना है। और ये मान कैसे निकालना है हम सीखेंगे जो क्वेश्चन में दे रखी है उपभोक्ताओं की संख्या यानी F का मान। इसमें आपको देखना है सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, यानी इसमें जो सबसे बड़ी संख्या होगी वो हो जाएगी आपके F1 का मान। तो हमने पाया इसमें सबसे बड़ी संख्या है 20, यानी F1 का मान कितना आ गया 20। मैं यहाँ पर उतार देता हूँ F1 का मान 20।
इसके जस्ट ऊपर वाली संख्या F0 का मान हो जाएगी, यानी F0 का मान उतार देंगे 13, ठीक है। अब इसके बाद में F2 का मान देखेंगे। F2 का मान होगा F1 के जस्ट नीचे वाली संख्या, यानी F2 का मान हो गया 14, यानी 14, ठीक है। अब करेंगे L का मान। L का मान कैसे निकालते हैं, तो हम देखेंगे जो सबसे बड़ी बारंबारता F1 थी, इसके सामने वाली संख्या कौन कौन सी है, यानी 125 और 145 है। आपको देखनी है वर्ग की निम्न सीमा, और वर्ग की निम्न सीमा कितनी है 125। तो L का मान हमें प्राप्त हो गया 125। अब ज्ञात करेंगे H का मान। H का मतलब अंतर, कितने का अंतर है वर्ग अंतराल में, ठीक है। जैसे 65 से 85 तक 20 का अंतर है, 85 105 में 20 का अंतर है, तो H का मान हमें प्राप्त हो गया 20। अब आगे इस मान को फिट करेंगे सूत्र के अंदर, ठीक है। हम पहले लिखेंगे L का मान। L का मान कितना हमारे पास में 125, 125 कर दिया, आगे साइन प्लस का प्लस उतार दिया, फिर ब्रैकेट खोलेंगे। इसके बाद में आएगा F1 का मान। F1 का मान हमारे पास में 20 है, 20 उतार दिया, आगे साइन माइनस का है, F0 का मान आएगा और F0 का मान हमारे पास है 13, ठीक है। इसके बट्टे में आ जाएगा 2। फिर F1 का मान उतारेंगे, F1 का मान हमारे पास में 20 है, आगे साइन माइनस का। इसके बाद में आएगा F0 का मान। F0 का मान कितना 13, आगे साइन माइनस का है, F2 का मान उतारेंगे, F2 का मान 14, फिर ब्रैकेट बंद कर देंगे, इंटू h, h का मान कितना है 20। आगे करते हैं 125, आगे साइन प्लस का है। अब बाकी करेंगे, 20 में से घटाएंगे 13 तो हमें प्राप्त हो जाएगा 7, ठीक है। अब करते हैं 2 इंटू 20 हमें प्राप्त हो गया 40। इन दोनों को ऐड कर लेंगे, दोनों संख्या माइनस की है, हमें प्राप्त हो गया माइनस का 27, ठीक है। ब्रैकेट में बंद कर देंगे, इंटू 20। आगे करते हैं 125, आगे साइन प्लस का है। अब करेंगे 7 इंटू 20, यानी 20 को 7 से गुणा किया तब हमें प्राप्त हो गया 140। अब बाकी करते हैं, 40 में से घटाएंगे 27, हमें प्राप्त हो गया 13। आगे उतारेंगे 125, आगे साइन प्लस का है, इसका भाग इसमें देंगे तब हमें प्राप्त होएगा 10.76। अब दोनों को जोड़ेंगे, 125 प्लस 10.76, कितना जोड़ना है 125 प्लस 10.76, हमें प्राप्त हो जाएगा 135.76। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ 135.76। इस प्रकार इस प्रश्न का बहुलक आ गया 135.76।
अब माध्य ज्ञात करते हैं। हमने बहुलक ज्ञात कर लिया और माध्य ज्ञात कर लिया, अब ज्ञात कर रहे हैं माध्यक। इसके लिए हमें 3 खंड की आवश्यकता पड़ेगी। एक खंड में लिखेंगे मासिक खपत जो क्वेश्चन में दे रखा है, दूसरे खंड में बारंबारता आ जाएगी या उपभोक्ताओं की संख्या, ये भी क्वेश्चन में दे रखा है। इसमें आ जाएगी CF यानी संचयी बारंबारता। अगर क्वेश्चन में आपसे पूछ ले माध्यक तो आपको एक अलग से खंड बनाने की आवश्यकता है और उस खंड में आ जाएगा CF का मान यानी संचयी बारंबारता। ठीक है, संचयी बारंबारता का मान कैसे ज्ञात करते हैं, बहुत आसान है। इसके लिए हम समझेंगे जो पहली संख्या होती है बारंबारता की, हम उसको ऐसा कैसा उतार देंगे। ठीक है, इसके बाद में हम 4 और 5 को जोड़ेंगे तब हमें 9 प्राप्त होता है। फिर 9 प्लस 13 करेंगे तब हमें प्राप्त होंगे 22। इसके बाद में 22 और 20 को ऐड करेंगे हमें प्राप्त हो जाएंगे 42। अब इन दोनों को जोड़ते हैं तब हमें प्राप्त हो जाएगा 56। फिर इन दोनों को जोड़ेंगे 56 प्लस 8 को हमें प्राप्त हो जाएगा 64। अब जोड़ेंगे 64 प्लस 4 यानी 68। इस प्रकार हमें CF का मान ज्ञात करना है। इन सबको जोड़ने पर हमें n का मान प्राप्त हो जाएगा 68। आपको पता है माध्य ज्ञात करने का सूत्र होता है L plus N बटा 2 माइनस CF इसके बटे में F into H, ये सूत्र होता है। इसके लिए आपको L का मान चाहिए, N का मान चाहिए होता है, CF का मान, F का मान और H का मान। अब ये मान हम कैसे निकालते हैं, इसके लिए हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। जो n का मान आता है उसमें 2 का भाग देते हैं, यानी n बटा 2 भी कर सकते हो। n का मान हमारे पास में 68 है, 68 में हम 2 का भाग देते हैं तब हमें प्राप्त होता है 34। ठीक है, अब आपको देखना है कि 34 CF में कहाँ पर आ रहा है, यानी 34 CF में कहाँ पर है। तो हम देखते हैं यानी 22 और 42 के बीच में आता है। तो आपको ध्यान में रखना है जो हमारे पास 34 है ये इससे छोटे वाली संख्या नहीं होनी चाहिए, इससे बड़े वाली संख्या कितनी है 42। इसको कर लेते हैं अंडरलाइन। ठीक है, और ये काम आप पेंसिल से कर सकते हो। हम इसके द्वारा ही ये सब मान ज्ञात कर सकते हैं। देखते हैं आगे, जैसे आपको देखना है F का मान, उपभोक्ताओं की संख्या इसमें कितनी है यहाँ पर 20, तो F का मान हमारे पास आ गया 20 और N का मान टोटल कितना था 68, मैंने यहाँ पर उतार लिया 68। ठीक है, अब देखेंगे अंतर, अंतर कितने का है वर्ग अंतराल में, जैसे 65 से 85, 85 से 105, इन सभी में 20-20 का अंतर है। तो H का मान हमें प्राप्त हो गया 20। अब ज्ञात करेंगे L का मान। L का मतलब वर्ग की निम्न सीमा, जो आपने अंडरलाइन की थी इधर वाली आपको निम्न सीमा देखनी है, यानी जो संख्या कम है 125।
L का मान प्राप्त हो गया 125। अब बचा CF का मान। आप CF का मान कैसे निकालोगे? जो आपने लाइन अंडरलाइन की थी उसको देखना है और इसमें CF में 42 आ रहा है, लेकिन आपको 42 नहीं लेना, इसके जस्ट ऊपर वाली संख्या लेनी है अर्थात 22। तो CF का मान हमें प्राप्त हो गया 22। अब इस मान को फिट करेंगे सूत्र के अंदर, तब हमारा माध्यक निकल कर आ जाएगा। ठीक है, इसके लिए हम पहले लिखेंगे L का मान। L का मान हमारे पास में है 125, 125 उतार दिया मैंने। आगे साइन प्लस का है, ब्रैकेट ओपन करेंगे, n बटा 2, n का मान हमारे पास में 68 है, इसके बट्टे में आ जाएगा 2, आगे साइन माइनस का है। अब उतारेंगे CF का मान। CF का मान हमारे पास में 22 है, इसके बटे में आएगा F का मान। F का मान हमारे पास कितना है 20, 20 लिख देंगे, ब्रैकेट बंद किया, इनटू में H का मान आएगा, H का मान हमारे पास में है 20। आगे करते हैं 125, आगे साइन प्लस का है, इस 68 में 2 का भाग देते हैं तब हमें प्राप्त होता है 34। आगे साइन माइनस का उतारेंगे 22, इसके बटे में आ जाएगा 20 इंटू 20 कर देंगे 125, आगे साइन प्लस का बाकी करते हैं। अब घटाएंगे 34 में से 22, हमें प्राप्त हो जाएगा 12, इसके बट्टे में आ जाएगा 20, इंटू में आ जाएगा 20। इस ब्रैकेट का मतलब गुणा करना होता है, तो 20 से 20 कट जाएंगे, हमारे पास बचेंगे 125, आगे साइन प्लस का उतारेंगे 12। ठीक है, अब इन दोनों को ऐड कर देंगे, कितना आ जाएगा 125 में 12 जोड़ेंगे तो 137। इस प्रकार इस प्रश्न का माध्यक आ जाएगा 137।